Hello friends, welcome back to my knitting channel, जिसकी आज की वीडियो में दो रंग का एक बहुत ही सुंदर डिज़ाइन हम लेकर आए हैं। बहुत आसान ये डिज़ाइन है और ये जो कोई सीधा उल्टा बुनना जानता है वो भी इस डिज़ाइन को अपने प्रोजेक्ट्स में डाल सकता है। तो चलिए इसे बनाना हम सीख लेते हैं। यहाँ पर देखिए, इसके लिए फंदे हमने डाल लिए हैं। फंदे हमें लेने हैं टेन के मल्टीपल में प्लस नाइन, तो टेन के मल्टीपल में प्लस नाइन करके यहाँ पर नाइनटीन यानी उन्नीस फंदे हमने अपनी सिलाई पर डाले हुए हैं। फर्स्ट रो हम बनाएंगे अपने बेसिक कलर से, जिससे फंदे डाले हैं, बॉर्डर बनाया है। फर्स्ट रो में सभी फंदों को हम सीधा बुनेंगे। ये देखिए, सभी फंदों को सीधा बुनते हुए हम इस फर्स्ट रो को बना लेंगे। देखिए, राइट साइड से फर्स्ट रो में सभी फंदे सीधे बुने हमने। अब आते हैं रॉन्ग साइड में। रॉन्ग साइड की रो two में हम सभी फंदे उल्टे बुनेंगे। ये देखिए, सेकंड रो में हमने सभी फंदे यहाँ पर उल्टे बुन लिए। अब अपने सेकंड कलर का हमें यूज करना है, तो हम सेकंड कलर ले लेते हैं और सेकंड कलर से ये देखिए, ये पहला फंदा, ये हमारा एज स्टिच है, इसको हम यहाँ पर सीधा बुन लेंगे। आप चाहें तो इसे स्लिप भी कर सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से हमने इसे सीधा बुन लिया। इस फंदे को सीधा बुनने के बाद अब यहाँ से देखिए रिपीट pattern स्टार्ट होगा, जिसमें हमें सात फंदे सीधे बुनने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात। तो ये देखिए, सात फंदे हमने सीधे बुने। यहाँ पर टोटल आठ फंदे बुने हैं। पहला एज स्टिच है और दूसरे सात फंदे हमने डिजाइन के बुने। सात फंदों के बाद अब तीन फंदे हम स्लिप करेंगे। ये देखिए, तो दस फंदों का ये रिपीट pattern हमारा रहेगा, जिसमें हम सात फंदे बुनते जाएंगे और तीन फंदे स्लिप करते जाएंगे। पूरी सिलाई इसी तरह से बनानी है।
लास्ट में हमारे पास ये देखिए सात फंदे बचेंगे तो इन्हें हम बुन लेंगे। ये सात फंदे हमने बुने। अब ये देखिए लास्ट फंदा है, इसको भी हम बुन लेते हैं। दस फंदों का रिपीट pattern रहेगा, सात फंदे सीधे बुनते जाएँगे, तीन फंदे स्लिप करते जाएँगे और इस तरह से अपनी राइट साइड रो हम कंप्लीट करेंगे। रॉन्ग साइड में अब ये देखिए पहला एज स्टिच, इसको हम उल्टा बुनेंगे। इसके बाद सात फंदे उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और सात। सात फंदे उल्टे बुनने के बाद तीन फंदे स्लिप करेंगे। इसी तरह से इस दस फंदों के pattern को, टेन फंदों का जो pattern है, सात फंदे उल्टे बुनते जाएँगे, तीन फंदे स्लिप करते जाएँगे। इसी को हम कंटिन्यू करेंगे पूरी सिलाई में। और लास्ट में हमारी सिलाई में बचेंगे सात फंदे, इन्हें हम उल्टा बुन लेते हैं। देखिए सात फंदे हमने बुने, इसके बाद ये एक फंदा बचा एज स्टिच, इसको भी हम उल्टा बुनकर कंप्लीट करते हैं। तो ये रो नंबर फोर हमारी बनकर कंप्लीट हो गई। इस तरह से देखिए ये हमने चार सिलाइयाँ बना ली। अब आते हैं पांचवी सिलाई में। इसमें हम वाइट कलर का यूज करेंगे और वाइट कलर के साथ इसमें हमें सभी फंदे सीधे बुनने हैं। सभी फंदे हमें इसमें सीधे बुन लेने हैं। जो फंदे हमने स्लिप किए थे वो भी और जो हमने बुने थे वो भी, सबको हम सीधा बुन लेंगे। ये देखिए इस तरह से ये राइट साइड रो हमारी कंप्लीट हो गई है। रॉन्ग साइड में आते हैं, इसमें सभी फंदे हम उल्टे बुनेंगे।
यहाँ पर ये रो नंबर सिक्स हमारी कंप्लीट हो गई। अब आते हैं राइट साइड में रो नंबर सेवन में। यहाँ देखिए किस तरह से बनाना है। अब देखिए स्टार्टिंग में हमारे पास आठ फंदे थे, जिसमें हमारे पास एक फंदा एज स्टिच था और सात फंदे हमारे डिज़ाइन के थे। तो सात फंदों में से बीच के तीन फंदे हमें स्लिप करने हैं। ये देखिए ये तीन फंदे हैं, इनको हम स्लिप करेंगे। तो उससे पहले के तीन फंदे हम बुन लेते हैं। एक, दो और तीन। ये देखिए तीन फंदे हमने बुन लिए। अब बीच के तीन फंदे हम स्लिप करेंगे। ये इस तरह से स्लिप किए। अब सात फंदे बुनेंगे और तीन फंदे स्लिप करेंगे। इसी तरह से इस pattern को हम कंटिन्यू करेंगे। सात फंदे हमने बुने, अब तीन फंदे स्लिप करेंगे और इसी तरह से पूरी सिलाई हम बनाते जाएँगे। लास्ट में देखिए हमारे पास तीन फंदे बचेंगे, जिसमें दो डिज़ाइन के हैं और एक फंदा एज स्टिच है। तीनों को हम सीधा बुन लेते हैं। ये देखिए, इस तरह से ये हमारा बन गया। अब रॉन्ग साइड में आते हैं। रॉन्ग साइड में ये पहले तीन फंदे हम उल्टे बुनेंगे। ये देखिए, इनको हमने उल्टा बुना। जो व्हाइट वाले फंदे हैं, इनको स्लिप करेंगे। अब सात फंदे उल्टे बुनेंगे और तीन फंदे स्लिप करते जाएँगे। देखिए, इस तरह से हम अपनी पूरी सिलाई बना लेंगे। लास्ट में हमारे पास तीन फंदे हैं, तीनों को हम उल्टा बुनेंगे। तो ये देखिए, डिज़ाइन की हमारी आठवीं सिलाई यहाँ पर कंप्लीट हो जाती है और इन आठ सिलाई के बाद हमारा डिज़ाइन pattern भी ओवर हो जाता है। इन्हीं आठ सिलाई को हमें बार बार रिपीट करना है तो ये डिज़ाइन हमारा बनता जाएगा। देखिए, अभी ये थोड़ा सा दिखना शुरू हुआ है और बड़ा होने पर ये इस तरह से देखिए दिखाई देगा। ये देखिए कितना सुंदर इसका लुक आया है और इसे आप किसी भी कलर में बनाते हैं, ये बहुत ही सुंदर लगता है। कैसा लगा आपको ये डिज़ाइन? अच्छा लगा तो like कीजिएगा। और ये बहुत ही आसान डिज़ाइन है, केवल सीधा उल्टा बुनने वाले भी इसे बना सकते हैं, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। Thank you.